पिपराहरि वार्ड संख्या तेरह में लगी अचानक आग, लाखों का सामान जलकर हुआ राख। सुपौल सदर थाना क्षेत्र के बलवा पंचायत के वार्ड संख्या तेरह पिपराहरि गाँव में बीती रात अचानक आग लग जाने से लाखों का सामान जलकर राख हो गया है। अचानक लगी आग के शोर शराबा होने से मौके पर जुटी स्थानीय लोगों की भीड़ ने आग को बुझाने का प्रयास शुरू किया और अग्निशमन विभाग को इसकी सूचना दी। हालाँकि जब तक मौके पर दमकल पहुँची तब तक स्थानीय लोगों की मदद से आग बुझाने का प्रयास किया गया, लेकिन तब तक सब कुछ जलकर राख हो गया। बताया गया कि आग की लपटें इतनी तेज थी कि जब तक आग पर काबू पाया जाता तब तक सब कुछ जलकर राख हो गया। अग्निपीड़ित गृह स्वामी ललित यादव ने बताया कि अचानक लगी आग में घर में रखे मवेशी का चारा, दो बकरी व बकरी के बच्चे, pumping set machine, thresher machine सहित अन्य सामान जलकर राख हो गया है। वहीं पीड़ित गृह स्वामी के अनुसार अगलगी की घटना में करीब तीन लाख रुपए की क्षति हुई है। पीड़ित के द्वारा अंचलाधिकारी को आवेदन देकर नियमानुसार मुआवजे की मांग की है।
छः बकरी है बच, बच्चा और पटरू मिला के। और मतलब एक थ्रेसर है एक मशीन है और कुछ माल का चारा है भूसा दो एक ट्रैक्टर लाल एक ट्रैक्टर जल गया वो घर में सब जल के राख हो गया मशीन जल के राख हो गया।
लग लगभग कितने की लागत की क्षति हुई?
लागत लगभग क्षति टोटल ढाई लाख से ऊपर तीन लाख का एबव समझिए टोटल मिला के।
ठीक।